ये मैं बना रही हूँ pohe k super soft parathe, तो जो बहुत आसानी से बन जाते हैं और tiffin के लिए एकदम परफेक्ट होते हैं। तो इसके लिए मैंने पोहे को आटे जैसा पीस लिया। अब इसमें एक उबला हुआ आलू ग्रेट करके डालेंगे और फिर इसमें चिली फ्लेक्स, नमक और हरी धनिया डाल के पहले इन सबको हाथों से अच्छे मिक्स करेंगे अच्छे से, और फिर थोड़ा सा तेल डाल के पानी डाल डाल के गूँथेंगे, क्योंकि ये क्या है थोड़ा पानी ज़्यादा पीता है। कैसे poha भिगोते हैं ना तो पानी पीता है वो, इसी तरह इसमें भी थोड़ा पानी ज़्यादा लगता है। अब पाँच दस मिनट बाद इसको रखने के बाद अच्छे से इसको नरम करेंगे और फिर इसको रोटी जैसा बेलेंगे। इसके किनारे थोड़ा फटते हैं तो थोड़ा बेल के और फिर कटोरी से अच्छा सा एक शेप दे देंगे। एक सीक्रेट बताऊं, इसका जो आटा है ना गुथा हुआ, ये ऐसे ही बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि इसका जो टेस्ट है ना खींचू जैसा लगता है। मुंबई गुजरात वगैरह में ये मिलता है बहुत। तो बस अब इसको तवे पे तवा गरम करके तेल लगा के और दोनों साइड अच्छे से सेक लेंगे और ये बहुत जल्दी रेडी हो जाता है। और ये रेडी हो गए super soft pohe k parathe. तो आप भी बनाओ और दही या अचार के साथ इसको एंजॉय करो। और यदि रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।